मुझे नहीं मालूम कि रास्ते में कितनी कठिनाइयाँ आएगी, मुझे बस इतना मालूम है कि मुझे अपनी मंजिल को प्राप्त करना है। जीतने वालों को मेरा सलाम, जीतेगा वही जो विश्वास करेगा। नमस्कार, जय हिंद। स्वागत करता हूं आप तमाम साथियों का Navsrijan Classes ऐप के ऊपर। सुपर हंड्रेड का जो अपना ग्रेड फर्स्ट का बैच है, विधिवत रूप से पहली कक्षा आज प्रारंभ होने जा रही है। कक्षा प्रारंभ करूं उससे पूर्व अपने आप से ये संकल्प कीजिए, अपने आप से ये वादा कीजिए कि मैं क्लासेज को पूरी ईमानदारी के साथ देखूंगी या देखूंगा और मैं अपनी पढ़ाई के प्रति कंप्लीटली दृढ़ संकल्पित होकर ईमानदार रहूंगा। और एनी how कुछ भी हो जाए, कैसी भी मेरे समक्ष परिस्थितियां आ जाए, मुझे आगामी जो फ़र्स्ट ग्रेड आनी है उसके अंदर अपना चयन सुनिश्चित करना है। बस प्रभु का नाम लीजिए और क्लास प्रारंभ करते हैं। पेन और कॉपी डाल लीजिए एक नई। जो जो मैं कंटेंट यहाँ पर नोट्स पैटर्न पर करवाऊंगा वो आपको साथ साथ नोट है जो करते चलना है। स्क्रीन पर जो चीज़ आपको दिख रही है उसको अच्छे से समझाऊंगा। वीडियो को पॉज करना, उस चीज़ को लिख लेना, फिर आगे समझाऊंगा, फिर पॉज कर लेना, फिर लिख लेना। क्योंकि लिखने का मैंने पैटर्न इसलिए रखा है आपके लिए कि अभी विज्ञप्ति आने में समय है, परीक्षा होने में समय है, और ये साइंटिफिक तरीका भी है और ये सत्य बात भी है कि जितना आप लिखोगे उतनी ज़्यादा चीज़ें हैं जो आपके मस्तिष्क में स्थायित्व लेगी। और सुपर हंड्रेड का बैच इसीलिए लॉन्च किया है कि जो सौ बंदे जुड़े, जो सौ साथी जुड़े, वो कम से कम अपना चयन है जो सुनिश्चित कर सके। मेरा पूरा प्रयास रहेगा, मेरी पूरी मेहनत रहेगी। अब आपको मेहनत खुद को करनी है मेरे साथ साथ। तो जैसे पर्यायवाची हो गए, विलोम शब्द हो गए, कहानियाँ हो गई, उनकी पीडीएफ मैं आपको उपलब्ध करवा दूंगा। बाकी साथ साथ आपको लिखते चलना है। प्रारंभ करते हैं। पहला बिंदु है, जैसे कि मैंने सिलेबस वाले वीडियो में जिक्र कर दिया था कि जो अपना पाठ्यक्रम है फ़र्स्ट ग्रेड का, उसी क्रम से जैसे जैसे बिंदुवार पाठ्यक्रम में दिए उसी अनुसार हम है जो चलेंगे। पहला बिंदु है संधि का। संधि किसे कहते हैं? देखिए सबको पता है, लेकिन मेरे साथ साथ आप यूं समझ के चलिए कि आपको कुछ नहीं आता, बिल्कुल आप जीरो से प्रारंभ कर रहे हैं। संधि पुराने ज़माने में राजा महाराजाओं की लड़ाइयाँ हो जाती थी तो कोई तीसरा आदमी मीडिएटर बन के क्या करवाता था उनके बीच में? संधि, मेल मिलाप कि राजीनामों कैसे कांपा। तो वहाँ तो दो राजाओं के बीच में, दो लोगों के बीच में मेल मिलाप, समझाइश, संधि है जो होती थी। यहाँ पर हिंदी के अंदर क्या होगी? वर्णों के बीच में, अक्षरों के बीच में, शब्दों के बीच में संधि है जो होने वाली है। प्रारंभ करते हैं। संधि का अर्थ, क्या अर्थ हो जाएगा? संधि का अर्थ होता है मिलन या मेल। अब मिलन किसका होगा देखते हैं। दो निर्दिष्ट अक्षरों के पास पास आने से उनके मेल से जो विकार उत्पन्न होता है उसे संधि कहते हैं। दो अक्षरों के पास पास आने से उनके मेल से जो उनमें विकार उत्पन्न होता है, जो उसमें परिवर्तन आता है, दोनों अक्षरों के मिलने से परिवर्तन जो आता है वो क्या कहलाती है? संधि है जो कहलाती है। इत्मीनान से धीरे धीरे चलूंगा, चीजें एक एक चीजें जो आपकी खोपड़ी में बैठती जाएगी। संधि और संयोग में अंतर है। कई बार परीक्षा के अंदर सवाल आया है कि निम्न में से किस शब्द में संयोग है या किस शब्द में संधि नहीं है या है। तो देखिए, संधि और संयोग के अंदर अंतर है। अंतर क्या है जान लेते हैं। संयोग में अक्षर जैसे हैं वैसे के वैसे रह जाते हैं। देखिए, संधि में हमने ऊपर क्या बात की कि दो अक्षर जब मिलेंगे तो उनमें क्या होगा? परिवर्तन होगा, तो वो तो होगी संधि। जब विकार उत्पन्न हो जाता है तो वो संधि कहलाती है। और जब ऐसे के ऐसे रह जाता है, एज it is रह जाता है जैसा था मिलाने से, तो फिर वो कहलाएगा मात्र संयोग। दो अक्षरों के मिलने से संयोग हुआ है और विकार उत्पन्न होते ही, परिवर्तन होते ही क्या कहलाएगा? संधि कहलाएगी। तो संयोग में अक्षर जैसे हैं वैसे के वैसे ही है जो रहते हैं, जबकि संधि में दो या दो अधिक, दो से अधिक वर्ण या अक्षर आपस में मेल कर एक नवीन वर्ण का निर्माण करते हैं, नए वर्ण की सृजना है जो करते हैं। तो संधि और संयोग में अंतर समझ गए होंगे आप। चलिए प्रकारों की ओर बढ़ते हैं। आप सबको ज्ञात है संधि के कितने प्रकार हैं? तीन प्रकार हैं। अब देखिए, यहाँ तक जो मैंने लिखवाया समझाया आपको, वीडियो पॉज करके इतना आप लिख ले, फिर आगे हम देखते हैं। इसी प्रकार से अपनी क्लास है जो चलेगी। और यूट्यूब पर जो साथी इस क्लास को देख रहे हैं, ये आपके लिए एक डेमो क्लास हो जाएगी। और इस कोर्स को परचेज करना चाहते हैं तो सारी डिटेल मैं वीडियो के आखिर में आपको दे दूंगा। और एप्लीकेशन पर जिन साथियों ने कोर्स परचेज कर लिया है उनके पास तो उपलब्ध हो ही रहा है। इसी प्रकार से डायग्राम बना लीजिए आप। संधि, पहली संधि आती है स्वर संधि, जिसके अंदर स्वरों का मेल होगा, आगे हम विस्तार से देखेंगे। व्यंजन संधि, इसमें स्वर और व्यंजन दोनों आएंगे, और फिर यहाँ पर स्वर, व्यंजन और विसर्ग भी आएगी। यानी कि स्वर संधि, व्यंजन संधि और विसर्ग संधि। संधि के कितने भाग हो गए? तीन पार्ट हो गए। तीन भागों में हम विभक्त करते हैं, तीन प्रकार होते हैं साहब। सबसे पहली आती है क्या? स्वर संधि। स्वर संधि यानी कि सारा का सारा खेल यहाँ पर क्या होगा? स्वरों का होगा।
व्यंजन का कोई काम है जो यहाँ पर नहीं होगा, केवल केवल काम होगा स्वर का। इस तरफ भी प्रथम शब्द के अंतिम अक्षर में भी स्वर होगा, दूसरे शब्द के प्रथम अक्षर में भी स्वर होने वाला है। देखिए, दो या दो से अधिक स्वर वर्णों के परस्पर योग से जो संधि होती है उसे स्वर संधि कहते हैं। दो या दो से अधिक स्वर वर्णों के, मात्र यहाँ पर स्वर वर्ण होंगे दोनों तरफ, उनके परस्पर योग से जो संधि होगी उसको क्या कहा जाएगा? स्वर संधि है जो कहा जाएगा। अब देखिए, स्वर संधि का आपके समझ में आ गया। स्वर संधि की अगर भेद पूछ लिया जाए आपसे तो पांच भेद होते हैं। पांच भेद कौन कौन से? दीर्घ संधि। अब इनको हम एक थोड़ा सा जुगाड़ से याद करेंगे, हालांकि इसमें याद करने वाली उतनी कोई बड़ी बात है नहीं। दीर्घ संधि, गुण संधि, वृद्धि संधि, यण संधि और अयादि संधि। यानी कि यूं समझो स्वर संधि के पांच बेटे हैं। स्वर संधि के कितने बेटे हैं? पांच बेटे हैं। पहला बेटा दीर्घ होता है, दीर्घ होने के बाद में उसमें गुण आते हैं, फिर उसके गुणों में क्या होती है? वृद्धि होती है, फिर हम करते हैं ना इत्यादि। तो दीर्घ होता है बेटा और फिर उसमें गुण आते हैं, गुणों में वृद्धि होती है, फिर यण अयादि। दीर्घ गुण वृद्धि यण अयादि, इस प्रकार से पांच भेद हो गए अपने क्या स्वर संधि के। वीडियो रोकिए और लिख लीजिए। आप यूं समझ के चलिए कि मुझे कुछ नहीं आता है, मैं बिल्कुल जीरो से शुरुआत कर रहा हूं। देखिए, सीखा तभी जाता है जब आप ये समझते हो कि हमें कुछ नहीं आता और उस फिर उस भाव से, सीखने के भाव से हम बैठते हैं। आगे चलिए, सबसे पहले हम बात कर लेते हैं दीर्घ स्वर संधि की। इसमें क्या होता है? दीर्घ यानी बड़ा, दीर्घ माने बड़ा। तो जब दो सवर्ण या सजातीय, अब सजातीय कौन कौन से आगे देखते हैं। जब दो सवर्ण या सजातीय स्वर आपस में मिलते हैं, चाहे वो दीर्घ हो या ह्रस्व हो या दोनों ही तरफ दीर्घ हो या दोनों ही तरफ छोटे हो, लघु हो, तो उनके मेल से क्या दीर्घ स्वर है जो हो जाता है। माफ करें, परीक्षा में एक बात जरूर ध्यान में रखना, पूछ लिया जाए निम्न में निम्न निम्नलिखित शब्दों में कौन सी संधि है, तो वहाँ पर स्वर दे दिया, व्यंजन दे दिया और विसर्ग दे दिया, इनमें से कोई नहीं। तो वहाँ पर यह ध्यान में रखना, जब टुकड़े करो आप शब्द के, या तो शब्द दिया हुआ हो तो टुकड़े करके देखना है, या टुकड़े किए हुए हो तो वहाँ पर अगर संधि आपसे पूछ ली जाए, अगर दोनों तरफ दोनों तरफ ये दिमाग में खोपड़ी में बात डाल लेना, दोनों तरफ अगर स्वर होंगे ना तभी आपको स्वर संधि करनी है। एक तरफ स्वर आ गया, एक तरफ व्यंजन आ गया, तो फिर स्वर को है जो छोड़ देना। बाद में फिर देखना कि विसर्ग होगी या फिर व्यंजन होगी। दोनों तरफ स्वर है होने आवश्यक है स्वर संधि के अंदर, पांचों भेद जो भी है उनके अंदर ये बात आप ध्यान में रखना। तो दो सवर्ण या सजातीय वर्ण जो स्वर है आपस में मिलते हैं तब वहां पर क्या होती है, दीर्घ स्वर संधि। दीर्घ माने बड़ा, मिलने के बाद में क्या होगा, अक्षर जो है वो बड़ा हो जाएगा। देखिए स्वर जो है बड़ा हो जाएगा। यहां पर तीन नियम होंगे, तीन सजातीय हैं, ए, आ, ई, बड़ी ई, उ और उ, ये सजातीय है यहाँ पर। अब यहाँ पर जो नियम है, ए प्लस ए, ए धन ए, अगर शब्द के इस तरफ ए होगा और उस तरफ ए होगा तो भी क्या बन जाएगा, बड़ा आ बन जाएगा। जैसे कि हम हमने ऊपर बात की, एक तरफ ए होगा दूसरी तरफ आ होगा तो भी क्या बन जाएगा, आ बन जाएगा, मतलब दीर्घ बन जाएगा, बड़ा बन जाएगा। एक इस तरफ मान लो आ हो गया और दूसरी तरफ ए हो गया तो भी क्या बनेगा, आ बनेगा। और दोनों तरफ बड़ा यानी दोनों तरफ आ आ होगा तो भी क्या बनेगा, आ बनेगा। कुल मिला के दीर्घ स्वर संधि में दीर्घ है जो, जब टुकड़े करो, जहां से टुकड़े करोगे वहां पर आपको दीर्घ मिलेगा, या तो दीर्घ आ मिलेगा या बड़ी ई मिलेगी या फिर बड़ा ऊ मिलेगा आपको। जब भी शब्द देखोगे उसके जब <coughs> जहां से टुकड़े करोगे वहां पर आपको बड़ा आ देखने को मिलेगा, बड़ी ई देखने को मिलेगा, बड़ा ऊ देखने को मिलेगा, तब आप दिमाग लगाना यहाँ पर दीर्घ स्वर संधि है जो हो सकती है। अब यहाँ पर ई धन ई बराबर बड़ी ई, छोटी ई धन बड़ी ई बराबर बड़ी ई, बड़ी ई धन ई बराबर बड़ी ई, दोनों बड़ी ई यानी ई ई हो जाएगा तो भी क्या हो जाएगा, ई हो जाएगा, बड़ी ई जिसे हम कह सकते हैं। और इस तरफ छोटा ऊ दोनों तरफ तो तो भी बड़ा ऊ होगा, एक तरफ छोटा दूसरी तरफ बड़ा तो भी बड़ा ऊ होगा। और इसी प्रकार इस तरफ बड़ा ऊ इस तरफ छोटा ऊ तो भी ऊ होगा, और दोनों तरफ बड़ा ऊ हो जाएगा तो भी बड़ा ऊ होगा। तो यानी कि इसमें क्या हो जाएगा, ए ई और उ, ए ई उ ये तीनों होंगे और तीनों का क्या हो जाएगा, बड़ा हो जाएगा, आ हो जाएगा और क्या होगा, ई हो जाएगा और क्या हो जाएगा, उ है जो हो जाएगा। ये चीज़ यहाँ पर आपको ध्यान में रखनी है। ये नियम है थोड़ा सा, और सीधी सी बात है, बड़ा करना है, ए को बड़ा कर देना है, ई को बड़ा कर देना है और उ को बड़ा कर देना है जब मिलान होने वाला हो अपना। चलिए उदाहरण देखते हैं। उदाहरण देखिए, पहला क्या था, ए धन ए बराबर आ। अब यहां पर देखिए कल्प धन अंत क्या हो गया, कल्पांत। जब मैंने कहा शब्द देखो तो जहां से अपने अपने को टुकड़े करने वहां पर बड़ा होना चाहिए, बड़ा कुछ भी हो, आ भी हो सकता है, ई भी हो सकता है, उ भी हो। देखिए यहाँ पर कल्पांत पा, कल्प धन अंत हम टुकड़े करते हैं इसके, तो यहाँ पर पा यानी आ, तो आप और टुकड़े करोगे दोनों तरफ स्वर आ रहे हैं, जैसे कल्प ये यहाँ पर करोगे कल्प तो प के अंदर से ए निकल जाएगा यहाँ पर, तो यहाँ पर प तो ए आ रही है ध्वनि, तो ए धन ए मिलके क्या बन गया, आ बन गया, और ये कल्प धन अंत बराबर कल्पांत हो गया। समझे बात को। इसी प्रकार वेद धन अंत, वेद धन अंत वेदांत, यहाँ पर देखिए दा यानी आ की ध्वनि आ रही है, तो आपको आ की ध्वनि देखनी है, बड़ी ई की देखनी है और बड़े ऊ की देखनी है कंप्लीट शब्द में, फिर टुकड़े करोगे तो आपके समझ में आ जाएगा यहाँ पर दीर्घ स्वर संधि होने वाली है। तो वेद धन अंत वेदांत। जैसे कि मैं बात करूं चरण धन अमृत, यहाँ पर एक और लिख लीजिए चरण धन अमृत जैसे होता है, चरण धन अमृत का क्या हो जाएगा, चरणामृत, चरणामृत। तो यहाँ पर भी है और यहाँ पर भी है, इस प्रकार से ए है और मिलकर आ बन गया चरणामृत, चरणामृत, इस प्रकार से ये यहाँ पर हो जाएगा। उम्मीद करता हूँ समझ में आ गया होगा। बाकी अब तक आपने पढ़ रखी है चीज़ें तो ज़्यादा कठिनाई आपको आएगी नहीं, लेकिन कोशिश ये करनी है कि हमें कुछ नहीं आता, एक एक चीज़ हमें नोट करनी है। आप ये ना सोचिएगा कि हमें आती है, छोड़ो रे यार, <coughs> लिखना नहीं है, लिखोगे तभी चीज़ें दिमाग में स्थायित्व लेगी। व्याकरण के सवाल परीक्षा में ऐसे होते हैं साथियों, कन्फ्यूजन पैदा करते हैं, यार ये था ये था, पढ़ा तो था लेकिन। और ये जो जितने उदाहरण मैं यहाँ पर करवा रहा हूँ, मोस्ट प्रोबेबली तो मुझे लग रहा है यहाँ से सवाल आपको पुटअप मिल जाएगा, लेकिन समझ लोगे तो फिर कोई भी उदाहरण आए आप कर दोगे। और मैं पीडीएफ के रूप में कोई ज़रूरी जो इंपॉर्टेंट और उदाहरण है वो भी आपको उपलब्ध है जो करवा दूंगा मैं। तो ये हो गया। इधर मैं देखूं ए धन आ, यानी कि इस तरफ तो ए होगा और दूसरी तरफ आ होगा, तो भी क्या बन जाएगा, अपने आ ही बनेगा। जैसे कि रत्न धन आकर, इस तरफ न है यानी ए है और इधर आकर है यानी आ है, तो क्या बनेगा, रत्नाकर। रत्न धन आकर यानी रत्नाकर। हिम धन आलय हिमालय, हिम धन आलय हिमालय, ठीक है, यहाँ पर ए है यहाँ पर आ है, तो दोनों मिलकर क्या बन गया, आ यहाँ पर बन गया हिमालय। चलिए अगला जो नियम था ए वाला, तो एक इस तरफ आ आ जाए मान लो और इस तरफ आ जाए ए, तो दोनों मिलकर क्या बनते हैं, आ ही बनेंगे। लेकिन लेकिन रेखा, यहाँ पर भी आ आ रहा है रेखा के अंदर और यहाँ पर अंश ए आ रहा है, इस तरफ आ आ रहा है और उस तरफ क्या आ रहा है, ए आ रहा है, तो रेखा धन अंश यानी कि रेखांश, रेखा का अंश रेखांश। तो यहाँ पर पहचान आपको देखिए आ आ रहा है, तो आप देखोगे यहाँ पर बड़ा आ रहा है, मतलब हम टुकड़े करके देखते हैं और टुकड़े करने पर दोनों तरफ स्वर दिखे तो दीर्घ स्वर संधि है जो हो जाएगी। यहाँ पर विद्याधन अर्थ, यहाँ पर आ है और यहाँ पर ए है, विद्याधन अर्थ यानी विद्यार्थी, ठीक।
अब दोनों तरफ आ आ आए, अगर दोनों तरफ आ आ आए तो क्या करोगे? विद्याधन आलय विद्यालय हो जाएगा सीधा सीधा, और महाधन आशय महाशय, महाधन आशय महाशय। ठीक है, महाशय को जरूर आप ध्यान में रखिएगा। अब देखिए ई की तरफ हम बढ़ते हैं। ए वाला सेक्शन कंप्लीट हो गया, आ बन जाता है, चाहे ए प्लस ए हो या आ प्लस आ हो या फिर ए प्लस आ हो या फिर आ प्लस ए हो, क्या बनेगा? आ ही बनेगा। इसी प्रकार ई वाले फॉर्मेट में ई व ई की संधि हम देखते हैं। दोनों तरफ छोटी ई है तो मिलकर क्या बनेगी? बड़ी ई बनेगी। अब देखिए इसके अंदर जरूर ध्यान में रख ली, कई बार हम टुकड़े करते हैं तो हमें पता नहीं रहता कि यहाँ पर बड़ी ई आएगी या छोटी ई आएगी, तो वो तो ज़्यादा, जितने ज़्यादा उदाहरण आप निकालोगे उतनी ज़्यादा चीज़ें जो सरल होती जाएगी, आपके लिए याद होती जाएगी। अभिधन इष्ट, अभी के अंदर ई छोटी है, इष्ट में भी छोटी है, तो दोनों छोटी ई मिलकर क्या बन जाएगा? अभीष्ट। अभिधन इष्ट यानी अभीष्ट। कवि धन इंद्र, कवि में ई की मात्रा छोटी है, इंद्र में छोटी है, तो कवि धन इंद्र यहाँ बन जाएगा कविंद्र। क्या बन जाएगा? कविंद्र। यहाँ पर देखिए कपि छोटी ई की मात्रा और बड़ी ई की मात्रा, तो बन मिलकर क्या बनेगी? बड़ी ई की मात्रा। कपि धन ईश, तो क्या बनेगा? कपीश। कवि धन ईश्वर, तो क्या बनेगा? कवीश्वर। क्या बनेगा? कवीश्वर। इस तरफ बड़ी ई और उस तरफ छोटी, फिर भी क्या बनेगा? बड़ी ई बनेगा। देखो मही धन इंद्र, मही धन इंद्र, तो क्या बनेगा? महेंद्र। क्या बनेगा? महेंद्र। देवी धन इच्छा, ई और ई बड़ी, देवीच्छा, देवी धन इच्छा, देवीच्छा। अब दोनों तरफ बड़ी ई आ जाए तो मही धन ईश, महिष, ना कि महेश। महेश का क्या होगा वो आप कमेंट करना, ठीक है। और महेश का हम आगे जब संधियों में चलेंगे तो वहाँ पर भी आ जाएगा। मही धन ईश यानी महिष। जानकी, जानकी धन ईश तो जानकीश। ये हो गया ई वाला अपना सेक्शन। और जैसे कि मैं कह रहा हूँ कि संधि के उदाहरणों की और एग्जाम्पल की हमें पीडीएफ है जो डाल दूंगा। बाकी हम देखेंगे यहाँ पर विगत परीक्षाओं में आए हुए सवाल भी हम देखेंगे, जो इंपॉर्टेंट सवाल परीक्षाओं में आए हुए हैं वो भी मैं साथ साथ यहाँ पर आपको बताता चलूँगा। अब आते हैं हम माफ करें। अब आते हैं हम उ वाले सेक्शन में, दीर्घ स्वर संधि के अंदर उ वाले, छोटा उ व बड़ा उ की संधि। तो दोनों तरफ अगर लघु उ आ जाए, छोटे उ आ जाए, तो भी क्या बनेगा अपने, दीर्घ बन जाएगा। तो देखिए भानु धन उदय, भानु धन उदय, यहाँ पर भानु के अंदर ऐसे है और ये, तो यहाँ पर भी छोटा उ और यहाँ पर भी, तो दोनों मिलकर क्या बन गए, भानुदय। भानु धन उदय क्या बन गए, भानुदय। विधु धन उदय, विधुदय। देखिए मैं यहाँ पर उदाहरण भी वो शामिल किए जो परीक्षा में बार बार पूछे जा रहे हैं, ये ध्यान में रखना। विधु धन उदय यानी विधुदय। एक तरफ लघु उ आए और दूसरी तरफ दीर्घ आए तो भी दीर्घ बनेगा। तो लघु धन उर्मी लघुर्मी, लघु धन उर्मी यानी लघुर्मी, यहाँ पर क्या हो जाएगा, ये ध्यान में रखना, लघुर्मी ऐसे होगा, यानी कि ये उ है जो बड़ा हो जाएगा, लघुर्मी। ठीक है, देख लीजिए। आगे मैं बात करूं सिंधु धन उर्मी, तो सिंधुर्मी, सिंधु धन उर्मी सिंधुर्मी। ठीक है, इस तरफ बड़ा उ और उस तरफ छोटा उ, तो क्या बन जाएगा, बड़ा उ बनेगा। उदाहरण देखते हैं, वधु, वधु के अंदर ध्यान में रखना, ये जो वधु होता है ये हमेशा बड़ा ही होता है, नहीं कि छोटा। वधु धन उत्सव, तो क्या हो जाएगा, वधुत्सव। एक तरफ बड़ा उ दूसरी तरफ छोटा उ, वधु धन उत्सव वधुत्सव। भूधन उद्धार, तो क्या हो जाएगा, भूद्धार। यहां पर देखिए दोनों तरफ अगर बड़ा हुआ जाए तो भू धन ऊर्ध्व तो भूर्ध्व। ठीक है, यहां बड़ा हुआ है और उस, उस तरफ भी बड़ा हुआ है। भूधन ऊर्जित, भूधन ऊर्जित तो भूर्जित, क्या हो जाएगा, भूर्जित। ठीक, तो ये तो हो गई अपनी दीर्घ संधि। अब पिछली परीक्षाओं में आए हुए जो है सवाल है वो मैं आपको बता देता हूं। भूर्जा, भूधन ऊर्जा, दोनों तरफ क्या होंगे, बड़े हुए होंगे। इन चीज़ों को विशेष तौर से नोट कर लीजिएगा आप और मस्तिष्क में बिठा लीजिएगा। भू धन ऊर्जा, दोनों तरफ बड़े हुए हैं, भूर्जा। वधुर्मी, वधूधन उर्मी, सवाल आया हुआ है। सत्याग्रह, सत्य धन आग्रह, यहाँ पर आ वाला सेक्शन आ गया, ए और आ मिलकर क्या बन गया, आ, सत्य धन आग्रह। सुक्ति, सुधन उक्ति, दोनों तरफ छोटे बड़ा बन गया। श्रद्धानंद, तो श्रद्धा धन आनंद, श्रद्धा धन आनंद। स्वार्थ, स्वधन अर्थ, ए और ए मिलकर क्या बन गया, आ बन गया। सावधान, जरूर ध्यान में रखना, सधन अवधान, सधन अवधान मिलकर क्या बन गया, सावधान।
मातृणाम, मातृधन ऋणाम, दोनों री मिलकर बड़ी री है जो बन गई। ज़्यादातर री का नहीं आता लेकिन आए तो भी ध्यान में रखना, ये <coughs> उन्हीं नियमों की तरह है, दोनों तरफ अगर री आए तो बड़ी री बन जाएगी। मातृणाम। सरयुर्मी, सरयुधन उर्मी, इसमें दोनों तरफ बड़े हुए ध्यान में रखना, क्या हो जाएगा? सरयू धन, हालांकि दिख भी रहा होगा आपको, सरयू धन उर्मी, सरयुर्मी, ठीक है। धातुष्मा, धातु धन उष्मा, पहले धातु के अंदर छोटा हुआ है और उष्मा के अंदर बड़ा उ, तो बड़ा उ बन जाएगा। धातु धन उष्मा करके क्या बन गया? धातुष्मा है जो बन गया। तो ये थी अपनी दीर्घ संधि। गुण संधि हम नेक्स्ट क्लास में करेंगे। यूट्यूब पर जो साथी इस वीडियो को डेमो क्लास को देख रहे हैं उनको मैं बता दूं, प्ले स्टोर पर आप जाइए, प्ले स्टोर पर जाओगे और Navsrijan Classes सर्च करोगे, क्या? नवसृजन, डिस्क्रिप्शन में भी लिंक मिल जाएगा आपको, Navsrijan classes, Navsrijan classes search करोगे तो वहाँ अपनी एप्लीकेशन मिल जाएगी, उसको इंस्टॉल करना। वहाँ पर आपको ये 1st ग्रेड का कोर्स है जो मात्र 2650 रुपये में फ़िलहाल मिल रहा है आपको। 2650 में सुपर 100 का ये बैच चल रहा है। क्या चल रहा है? सुपर 100। और यहाँ पर समय समय पर मैं गाइड भी करता रहूँगा कि कैसे क्या है जो हमको करते चलना है। ईमानदारी से मेहनत करते चलोगे मेरे साथ साथ में, डेडिकेशन के साथ में, दृढ़ संकल्पित होकर, मतलब खुद को धोखा नहीं दोगे आप कि मैं जो कर रहा हूँ पूरी ईमानदारी के साथ करूँगा, मैं कोई कसर है जो नहीं छोड़ूंगा। ये भाव अपने मन में रखोगे तो सुपर 100 के अंदर आपका यूँ समझिए यकीनन है जो चयन होगा, परीक्षा के अंदर सिलेक्शन होगा। अपने अंदर आत्मविश्वास रखो साहब कि मैं अवश्य है जो क्रैक कर पाऊंगा इस एग्ज़ाम को, अवश्य जो फाइट कर पाऊँ, कर पाऊंगा। मैं जो काम कर रहा हूँ पूरी ईमानदारी के साथ मैं करूँगा और यकीनन मैं अपना चयन है जो लेकर रहूँगा, प्राप्त करके रहूँगा ये लक्ष्य को। तो 2650 रुपये मात्र में ये कोर्स आपको अवेलेबल हो रहा है फिलहाल। सुपर 100 के बैच में आप जुड़िए और लाभ उठाइए। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, जरूर शेयर करें ताकि और साथी भी जुड़कर लाभ ले सके। और पहली बार जो भी साथी देख रहे हैं चैनल को तो सब्सक्राइब कर लेना। एप्लीकेशन पर जो देख रहे हैं अगर आपको ये कंटेंट अच्छा लग रहा है तो और साथियों को भी बताना ताकि वो भी जुड़ सके और वो भी अपनी मंजिल को प्राप्त कर सके। जय हिंद, फिर मिलता हूँ नेक्स्ट क्लास के अंदर, नेक्स्ट जो संधि है उसके साथ में।